हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RITU'S KITCHEN में। आज उबले आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए चार मीडियम साइज़ के आलू लेंगे। इन आलू को बारीक ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, आलूओं में गुठली नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए, मैंने ग्रेट कर लिया है। अब एक बड़ा चम्मच गेहूं का आटा और इस नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए आधा बड़ा चम्मच चावल का आटा डालेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च, एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और मुट्ठी भर धनिया पत्ता डाल देंगे। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। इस नाश्ते को और भी चटपटा बनाने के लिए एक चम्मच चाट मसाला डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर pakode जैसा घोल तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ते का बैटर बनकर तैयार है। इस बैटर को बनाने में आधा कप पानी लगा है। अब इस नाश्ते को गर्म तेल में तलेंगे। तलने के लिए तेल गर्म हो गया है। अब एक चम्मच के लगभग बैटर को लेंगे और इसे गोल शेप देकर तेल में डालते जाएंगे। फ्रेंड्स, आप इसे टिक्की के शेप देकर भी तल सकते हैं। इस नाश्ते को हाई फ्लेम पे तलेंगे। जब नीचे के तरफ से गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसे धीरे-धीरे पलट देंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट है तो इसे पलटते समय थोड़ा ध्यान देंगे। फ्रेंड्स, इसे दोनों तरफ से सुनहरा होने तक तलेंगे। हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा।
अब बाकी बचे नाश्ते को भी ऐसे ही तल लेते हैं। फ्रेंड्स, यह नाश्ता इतना टेस्टी लगता है कि आप जिसे भी खिलाएंगे सब आपकी तारीफ़ करेंगे। यह ऊपर से जितनी करारी है, अंदर से उतनी ही सॉफ्ट है। आप इस नाश्ते को ब्रेकफास्ट या इवनिंग स्नैक्स में ले सकते हैं। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।